Hello students, today we start class 11th math chapter 12 introduction to 3d geometry exercise 12.3। बेटे please like share and subscribe this channel. Question number 4 देखिए बेटा, using section formula show that points A B and C are collinear. ठीक है, तो हमें ये बताना है कि जो ए बी सी पॉइंट हैं वो कोलिनियर हैं, तो हमें यूज़ क्या करना है, सेक्शन फार्मूला। ठीक है, तो हम जो गिवन है वो लिख रहे हैं बेटा। हमने इसका गिवन लिखा, ए बी सी पॉइंट हमें गिवन है और हमें प्रूव करना है A B and C are collinear. ठीक है, तो हमने एक लाइन ली ए बी और ए के कोऑर्डिनेट और बी के कोऑर्डिनेट दिए हैं हमें। हमने सी पॉइंट जो है वो लिया ए बी के इनसाइड। ठीक है, तो सी जो है वो ए बी को डिवाइड कर रहा है के रेशियो वन में। ठीक है, वो हमने लेट किया। ओके बेटा, तो हम लेट करेंगे, let C divides line segment in the ratio K is to one internally. ठीक है, तो हमने क्या लिया, सी जो पॉइंट है अब वो डिवाइड कर रहा है लाइन सेगमेंट को के रेशियो वन में। ठीक है, क्योंकि हमें सेक्शन फार्मूला से बताना है कि ये लाइन, ये पॉइंट जो है क्या है, कोलिनियर है, इसलिए हमने सी पॉइंट जो है थर्ड वाला पॉइंट लिया कि वो ए और बी लाइन सेगमेंट को डिवाइड कर रहा है इंटरनली। ठीक है, वो हमने ले लिया। तो सी के बेटा हमें कोऑर्डिनेट गिवन है zero, one by three and two. ठीक है, जब वो, अ, डिवाइड कर रहा है इसको के रेशियो वन में, तो सी के जो, अ, कोऑर्डिनेट आएंगे एक्स वाई जेड के, वो इस वे से आएंगे। अ, एम रेशियो फार्मूला क्या है इसका, M x two plus N x one upon में एम प्लस एन। ठीक है, रेशियो हमने लेट किया है K is to one, but फॉर्मूले में हमारे पास क्या होता है, एम और एन। ठीक है, वो हम अभी फार्मूला लिख रहे हैं इसका, M Y two plus N Y one upon में एम प्लस एन। नेक्स्ट है हमारे पास M Z two plus N Z one upon में एम प्लस एन। ठीक है, ये आ गया। और बेटा यहाँ पे आप देख रहे हैं सी के हमें कोऑर्डिनेट ऑलरेडी दिए हैं, बाय सेक्शन फार्मूला से हमने उसके कोऑर्डिनेट जो हैं वो इस वे से लिए। ठीक है बेटा, अब आप देख रहे हैं सी के कोऑर्डिनेट अगर दिए हैं, एक्स का कोऑर्डिनेट ये है तो एक्स का ये भी तो है हमारे पास। ठीक है, ये भी एक्स वाई जेड ही है और ये हमारे पास X, X one Y one and Z one है, ये X two Y two and Z two है। ठीक है बेटा, अब हमें x y z already given भी है और ये कोऑर्डिनेट हमारे बाइसेक्शन फार्मूला से आए, ठीक है। तो हमारे पास जो ज़ीरो है एक्स का कोऑर्डिनेट वो इज इक्वल टू हो जाएगा इसके, तो ये हमारे पास के एक्स टू है हमारे पास minus one and plus N है हमारे पास वन और एक्स टू है हम एक्स वन है हमारे पास टू, ठीक है। अपॉन में हमारे पास के रेशियो वन आ जाएगा। ओके बेटा, और नेक्स्ट हमारे पास, अ, वाई का कोऑर्डिनेट है one by three is equal to Y का कोऑर्डिनेट है हमारे पास के, वाई टू है two plus and, uh, N one, Y one है माइनस थ्री अपॉन में आ जाएगा के प्लस वन, ठीक है। और हमारे पास है टू जेड का कोऑर्डिनेट, जेड के कोऑर्डिनेट ये भी हैं के जेड टू है हमारे पास वन प्लस एन है हमारे पास वन एंड जेड वन है हमारे पास फोर, अपॉन में आ जाएगा के प्लस वन, ठीक है बेटा। अब ये देख रहे हैं आप यहाँ पे हमारे पास ज़ीरो है, ज़ीरो से ये चीज़ मल्टीप्लाई हुई ज़ीरो हो गया, तो ये आ गया माइनस के प्लस टू। ओके बेटा, तो इसको आप सॉल्व कर रहे हैं, हमारे पास के इस साइड आ जाएगा इज इक्वल टू टू, ठीक है। तो के अपॉन वन है तो यहाँ पे टू अपॉन वन हो गया, तो रेशियो हमारे पास जो आ गया के ratio one is equal to two ratio one, ये आ गया हमारा रेशियो। जो सी ने इंटरनली डिवाइड किया है ए बी को, वो किस रेशियो में किया है, टू रेशियो वन में। किस में किया है बेटा, टू रेशियो वन में। क्लियर है। तो अब टू रेशियो वन जो है बेटा ऑलरेडी हमें वैल्यू मिल गई टू रेशियो वन, तो हम ये देखेंगे कि हमारे पास L H S equal to R H S आ रहा है। अगर वो आ गया तो yes these points are in collinear form, ठीक है। तो हम देख रहे हैं वन बाई थ्री के की वैल्यू हमें मिल गई two and two plus ratio क्या है हमारे पास वन ही है, माइनस थ्री अपॉन में टू प्लस वन, ठीक है। One by three is equal to two two ज़ा फोर एंड माइनस थ्री और ये थ्री, तो इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास वन बाई थ्री। तो L H S equal to क्या आ गया हमारे पास, आर एच एस। क्लियर है। तो इट मीन्स ये हमारे पास जो कोऑर्डिनेट हैं किसके हैं, सी के ही हैं, ठीक है। तो टू इज इक्वल टू के की वैल्यू टू और one plus one and four upon में टू प्लस वन, तो ये two is equal to, uh, two plus four upon में three, two is equal to six upon three, cutting किया आपने टू आ गया, two is equal to two, मतलब L H S equal to R H S, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारे पास एल एच एस और आर एच एस इक्वल आया। इट मीन जो सी ने इंटरनली डिवाइड किया है इस लाइन को, और सी कहाँ पे है, इसी लाइन के ऊपर लाई कर रही है, ठीक है। तो मतलब हमारे पास ये ए बी सी है जो वो क्या है, कोलिनियर फॉर्म में है, ठीक है। ये लिखेंगे हम ये बेटा, hence C lies on line and A B C are collinear. Okay, next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 में आपको बोला गया है find the coordinate of the point which trisect the line segment joining the point P and Q. तो आपने पॉइंट पी एंड क्यू लिखे, तो हम लेट करेंगे, ये हम एक लाइन ले रहे हैं बेटा, ठीक है। तो ये पी है, ये हमारे पास क्या है, क्यू। तो पी के कोऑर्डिनेट दिए हैं 4 2 माइनस सिक्स एंड क्यू के दिए हैं टेन माइनस सिक्सटीन है, ये 6 है, ठीक है। तो बेटा इसको जो पॉइंट ट्राइसेक्ट में काट रहा है वो आपने लिया एक आर और दूसरा लिया एस। क्लियर है बेटा। तो आर और एस के आपको कोऑर्डिनेट निकाल के बताने हैं, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे जो रेशियो हो जाएगा इनका, ये 1 इतना, ये 1 आ गया, ये भी 1 आ गया और ये भी 1 आ गया। क्लियर है बेटा। तो आप ले रहे हैं, सबसे पहले आप लिखेंगे let R and S are the points which divides line segment, line segment in the which divide, which trisect लिख दो यहाँ पे, डिवाइड की जगह क्या लिखेंगे आप, trisect, which trisect line segment. Okay बेटा, तो आप ये लिखेंगे, okay, which trisect line segment. Okay, तो ये आ जाएगा line segment joining the point P and Q. Okay, clear है। तो आप ये लिखेंगे। अब आप देखेंगे बेटा आर के जो, अ, हम आर ने जो डिवाइड किया है इस लाइन को किस रेशियो में किया है, ये 1 है और यहाँ पे इसके 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 2, तो 1 रेशियो 2 में। तो आप लिखेंगे R divides line segment in the ratio 1 ratio 2, ठीक है। तो ये आर आप देख रहे हैं पी और ये आपके पास क्यू है, तो ये आर पॉइंट है, इसने 1 और 2 रेशियो में किसको, लाइन को डिवाइड किया। क्लियर है बेटा। तो आर पी के पॉइंट है आपके पास 4 2 एंड माइनस सिक्स एंड क्यू के पॉइंट है 10 माइनस सिक्सटीन एंड 6। क्लियर है। तो आप लिखेंगे बेटा आगे coordinate of R, ठीक है, बाय सेक्शन फार्मूला। तो आपके पास आर के कोऑर्डिनेट क्या आएंगे, आप लिखेंगे इसको, हमारे पास x is equal to 1 और 10 से मल्टीप्लाई, 1 10, ठीक है, प्लस 2, ये रेशियो आपके पास m ratio n and 2 आ जाएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई एक्स वन, तो ये 4 आ गया, अपॉन में बेटा 1 प्लस 2, तो ये आ जाएगा 10 प्लस 4 टू ज़ा एट एंड 3, तो ये आ जाएगा एटीन बाई थ्री। क्लियर है, एटीन बाई थ्री। तो आपने इसको कटिंग करी तो ये 6 आ जाएगा। ओके, और y के कोऑर्डिनेट लीजिए, y के 1 और y टू, तो 1 माइनस सिक्सटीन एंड प्लस 2 और ये 2, टू टू ज़ा फोर और 1 प्लस 2, तो ये आ जाएगा माइनस सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर एंड थ्री, तो ये आपके पास 16 में से 4 गया तो कितना आया माइनस ट्वेल्व अपॉन में 3, कटिंग किया आपने तो माइनस फोर आ गया आपके पास। ओके, नेक्स्ट आपके पास है z, z के बेटा 1 और 6, 1 and 6 plus 2 and minus 6 upon में 1 प्लस 2, तो यह हो जाएगा 6 माइनस ट्वेल्व अपॉन में 3, तो ये आ जाएगा माइनस सिक्स अपॉन में 3। तो आपने कटिंग की इसकी तो आ गया माइनस टू। तो कोऑर्डिनेट ऑफ आर आपके पास आ गए, तो आप लिखेंगे देयरफॉर कोऑर्डिनेट ऑफ आर आपके पास आ गए बेटा 6 माइनस फोर एंड माइनस टू। ओके, तो नेक्स्ट आप निकाल रहे हैं यहाँ पे, नेक्स्ट बेटा हम कोऑर्डिनेट ऑफ एस के लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास है पी और ये है क्यू, ये एस ने डिवाइड किया इसको टू रेशियो वन में, ठीक है। पी के पॉइंट थे हमारे पास 2 4 2 माइनस सिक्स एंड क्यू के पॉइंट थे 10 माइनस सिक्सटीन एंड सिक्स, ठीक है। तो हम ले रहे हैं कोऑर्डिनेट ऑफ, कोऑर्डिनेट ऑफ एस, तो x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास, अ, टू एम एक्स टू, तो ये आ जाएगा टू टेन प्लस एन, एन और एक्स वन, तो वन एंड टू अपॉन में आ जाएगा बेटा टू प्लस वन, टू प्लस वन, तो ये आ जाएगा हमारे पास 20 और ये टू ट्वेंटी और ये टू, सॉरी यहाँ पे बेटा 4 है, 4 लेना आपने, तो ये आपके पास 4 आ जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पे 3 आ गया, 24 अपॉन 3 कटिंग किया आपने, 8 आ गया। ओके, तो हम ले रहे हैं आगे y के कोऑर्डिनेट, y के बेटा एम और ये आ जाएगा आपके पास वाई टू, तो ये आ जाएगा two minus sixteen plus one and ये टू, तो ये आ जाएगा आपके पास थ्री। तो आप minus thirty two and plus two upon में क्या है थ्री, तो ये आ जाएगा minus thirty upon three, cutting किया आपने तो ये टेन आ गया। क्लियर है। अब वाई जेड के लेंगे आप, जेड के आ जाएंगे बेटा two six plus one and minus six upon में थ्री, तो ये आपने twelve minus six upon three, तो ये आ जाएगा सिक्स अपॉन थ्री, कटिंग किया आपने तो टू आ गया। क्लियर है। तो आप लिखेंगे देयरफॉर कोऑर्डिनेट्स ऑफ एस, तो वो आ जाएगा आपके पास एट माइनस टेन है, ये क्या है माइनस टेन, तो लेंगे माइनस टेन और ये टू। क्लियर है। ओके, तो ये आपके पास कोऑर्डिनेट ऑफ एस के भी आ गए और ये आपने कोऑर्डिनेट ऑफ आर के लिखेंगे। आपको यही चाहिए था जो आपके पास जिसने पॉइंट ने ट्राइसेक्ट किया है उनके कोऑर्डिनेट चाहिए, तो आपके दोनों के कोऑर्डिनेट आ गए। Okay, thank you.